अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। एरियाज़ ऑफ साइकोलॉजी का नेक्स्ट लेक्चर है। आज हम बहुत ही फेमस एरिया स्टडी करने जा रहे हैं, Clinical Psychology। यहाँ पे कुछ फेमस एरियाज़ हैं, इन सबको हम डीपली स्टडी करेंगे। सो Clinical Psychology को जानते हैं ये क्या है? Clinical Psychology is the branch of psychology concerned with the assessment and treatment of mental illness, abnormal behaviour and psychiatric disorder. जितने भी मेंटल प्रॉब्लम्स हैं, डिसऑर्डर्स हैं, एबनॉर्मल बिहेवियर्स हैं, चाहे वो माहौल की वजह से हुआ है, चाहे वो कुछ चाइल्डहुड एक्सपीरियंसेस थे, चाहे उसके कुछ अनकॉन्शियस में चीज़ें थी, चाहे उसको साइकोलॉजिकल इतना टॉर्चर किया गया है, वो क्यों हुए, कैसे हुए, उनका इलाज क्या है, उनको कैसे दुरुस्त किया जाए, ये सारी जितनी भी बहस है मेंटल हेल्थ की और उसको जो नॉर्मल एबनॉर्मल बिहेवियर है उसको नॉर्मल करने के हवाले से, ये सारा का सारा Clinical Psychology का एरिया है। क्लिनिक्स होते हैं, उसके अलावा हॉस्पिटल्स में इसके बेंच होते हैं और मुख्तलिफ़ किस्म के जो रिहेबिलिटेशन सेंटर्स होते हैं वहाँ पे, उसके अलावा साइकोलॉजिकल वेलबींग पे काम करना, इनकी अपनी रिसर्च होती है। तो ये पूरा जो एरिया इसे Clinical Psychology कहते हैं। यहाँ पे इसकी जो बेसिकली मैंने एक आउटलाइन सी बनाई है, सिनॉप्सिस बनाया है, इसमें हम देखेंगे हिस्ट्री क्या है, इसका एम और स्कोप क्या है और क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट का रोल क्या है। आज के इस लेक्चर में ये चीज़ें देखेंगे, बाकी जो पॉइंट्स रहते हैं वो हम इसकी नेक्स्ट वीडियो बनाएंगे। तो ग्रीक पीरियड, किसी भी चीज़ का जब आप हिस्टोरिकली रूट्स को उठाएंगे तो उस उनके ताने बाने ग्रीक पीरियड से जा मिलेंगे, कदीम यूनान से जा मिलेंगे। उससे पहले वाली, मैंने पहले भी ये बताया था, उससे पहले वाली जितनी भी हिस्ट्री है वो सारी की सारी प्रॉपर रिटन फॉर्म में नहीं है, बल्कि प्रेडिक्शंस की बुनियाद पे अज्यूम की गई है हिस्ट्री है कि पहले यहाँ की इस तरह की कौमें थीं, रहती थीं, वो ये करते थे, ये म्यूज़ियम्स में, अजायब घर में ये इनका कुछ ऐसे शवाहिद मिले हैं, उनकी बुनियाद पर उनकी मूर्तियाँ और इस तरह के जो उनके खिलौने बर्तन, उनको देख कर ये प्रेडिक्ट किया जाता है कि ऐसी कौमें यहाँ पे रहती थी, उनका ये काम था, ये रहन सहन था। लेकिन proper history, proper written form में चीज़ें ग्रीक से स्टार्ट होती हैं। उन्होंने लफ्ज़ ईजाद किए, इसी इसीलिए लेटन लेटन किसी भी तारीफ़ को उठाएंगे तो वो लफ्ज़ उसके ताने बाने लातीनी ज़ुबान से मिलते होंगे। तो इन्होंने वो ज़ुबानें बनाई, अल्फ़ाबेट्स बनाए, चीज़ें ईजाद की, किताबें लिखी, हर चीज़ का यहाँ पे ये जो थिंकर थे इनको इल्म था। तो प्रिमिटिव ग्रीक, ग्रीक से थोड़े से पहले वाले जो थिंकर्स थे उनका ये मानना था जितनी भी मेंटल एबनॉर्मेलिटीज़ हैं बेसिकली ये मजहबी पॉइंट ऑफ व्यू से लिंक करती हैं और हमारे अंदर जो रूहानी रूह है उस उसमें कुछ ये जो जिन भूत होते हैं इस तरह के जो चीज़ें आ जाती थी तो उसकी वजह से मेंटल एबनॉर्मेलिटीज़ होती थी। उनका इलाज भी फिर रिलीजियस प्रैक्टिस करके ही होता था, ठीक है। इसी तरह हिपोक्रेट नेक्स्ट जो थिंकर हैं वो believe that The psychological problems like physical illness were caused by imbalances in four bodily fluids. उन्होंने चार फ्लूइड बताए थे जिसम में इनकी जब इम्बैलेंस होती है उस वक्त क्या होती है, उस वक्त आप एबनॉर्मल हो जाते हैं। हिपोक्रेट ये फादर ऑफ मेडिसिन भी है जिसने मेडिसिन ईजाद की। Black bile, yellow bile, blood and phlegm, ये चार इसने बताए थे। प्लेटो, इसने एक पर्सनैलिटी की कैटेगरी बताई थी हिपोक्रेट ने। प्लेटो इसी के स्टूडेंट थे, सॉरी ये सोक्रेटिस, सुकरात के स्टूडेंट थे प्लेटो और सुकरात थे हिपोक्रेट के student. Plato felt that mental illness resulted from sickness in the part of soul. ये कहते थे जो आपकी रूह है उसमें जब खराबी आती है तो फिर बीमार। अरिस्टोटल इसके student maintained a scientific emphasis and felt that certain distinct emotional states including joy, fear, anger and courage impacted the functioning of human body. ये joy, fear, anger, ये कुछ ऐसे उसने बताए थे कि ये जो इमोशनल स्टेट्स हैं ये जब इम्बैलेंसेस होती हैं या इनमें कुछ प्रॉब्लम्स क्रिएट होती हैं उसकी वजह से क्या होते हैं, उन उस वक्त एबनॉर्मेलिटीज़ हो जाती हैं। सो इनको मेंटेन करना ज़रूरी होता है। इसके बाद Galen thought that human experiences one of the two irrational sub souls, one of the males and one from females. He felt that uh, soap was the sorry soap नहीं soul है, soul was the slave and not the master of the body, and the wishes of the souls in the body resulted in health and illness. तो इसने भी बेसिकली सोल की बात की है और वो कह रहा है कि जो विशेज़ हैं, जो डिज़ायर्स हैं, ये जब एक्सट्रीम लेवल की हो जाती हैं तो उस वक्त सोल रूहानी तौर पर एबनॉर्मल हो जाती है। क्योंकि ग्रीक पीरियड में जो भी साइकोलॉजी की डेफिनेशन की गई है वो साइंस ऑफ सोल यानी रूह का इल्म। तो आज की जो साइकोलॉजी है वो कहती है मेंटल फंक्शनिंग और ह्यूमन बिहेवियर, ये साइकोलॉजी है। सो उसकी और इसकी डेफिनेशन में भी फ़र्क आ चुका है। मिडल एजेस, इसके बाद वाला जो पीरियड है वो क्या कहता है, during the middle ages earlier notions regarding the relationship among health, illness, mind and body re-emerged. The focus on uh, supernatural uh, influences to explain events become commonplace. Spiritual matters such as the influence of uh, demons, witches, ये चुड़ैलें इस तरह की जो चीज़ें हैं, डेमन विचेस एंड साइंस और जो गुनाह करते हैं आप, cause diseases and insanity many believed. So healing and treatment become once more a spiritual rather. यानी मिडल एजेस में भी फोकस यही किया गया है कि जो चुड़ैलें हैं, जो जिन भूत हैं, जो आप गुनाह करते हैं उसकी वजह से आपको रूहानी तौर पर एबनॉर्मेलिटी आ जाती है, आप ज़हनी टेंशन और इन चीज़ों का शिकार हो जाते हैं। फिर ये जो लोग थे, जिस तरह हमारे यहाँ मसाजिद में ये, ये जो पीर होते हैं, ये मौलवी होते हैं, ये इन, इनका इलाज करते हैं। इसी तरह उस दौर में जो उनके चर्च के पादरी थे वो इसका इलाज किया करते थे, वो पैसे बटोरते थे, ठीक है। तो इसको बाद में बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज़ किया गया। और मिडल एजेस के बाद जो पीरियड आता है वो है रेनेसेंस। रेनेसेंस में मजहबी जो प्रैक्टिशनर थे, जो मजहबी ठग थे, उनसे उन्होंने जान छुड़वाई और उन्होंने कहा कि मज़हब को एक अलग रखो और जो ये हेल्थ है या मेडिकल की फ़ील्ड है, ये एक अलग फ़ील्ड हो। तो वो वहाँ से फिर साइंस मज़हब से जुदा हो गई और पहले जो साइंस की जितनी भी डेफिनेशंस थी, उलूम थे, उनको मज़हब के दायरे में रहकर पढ़ा जाता था। लेकिन अब मज़हब से हट के इन चीज़ों को देखने, देखा जाने लगा। तो फिर जो लोग थे साइंटिफिक होते चले गए, वो जिन भूतों पे यकीन करने की बजाय हर हर एबनॉर्मेलिटी का कोई ना कोई स्ट्रॉन्ग रीज़न पकड़ते थे। तो फिर बहुत सारे स्कूल ऑफ थॉट बने, बहुत सारे पर्सपेक्टिव्स आए, उन्होंने अपनी अपनी वजाहत दी और उसके अकॉर्डिंग फिर एबनॉर्मेलिटीज़ को देखा जाने लगा। During the Renaissance renewed interest in the physical and medical worlds emerged, overshadowing previously supernatural and religious viewpoints. Supernatural और वो जो रिलीजियस व्यू पॉइंट्स थे उनके बरक्स आई ये मेडिकल वर्ल्ड्स आई, मेडिकल वर्ल्ड इमर्ज हुई। Morgan Morgagni discovered through autopsy, autopsy कहते हैं पोस्टमार्टम करना, that a diseased organ in the body could cause illness. उसने बताया कि ये जो कुछ ऑर्गन होते हैं ये काज बनते हैं डिजीज़ का और डेथ का। Andreas Vesalius emphasized scientific observation and experimentation rather than reason, mythology, religious beliefs and belief. यानी इन सारी चीज़ों को उसने उसने कहा कि uh, uh, उसका एक स्ट्रॉन्ग रीज़न होता है, ना कि मिथ होती है ना कोई रिलीजियस बिलीफ होता है। रेने डिकार्ट, इसने बताया था माइंड और बॉडी अलग चीज़ें हैं। तो इसने अपनी एक थ्योरी दी थी डुअलिज्म, उसमें उसने वाज़ेह किया था कि माइंड और बॉडी जो है ना ये अलग है, इनका रिलेशन नहीं है, ठीक है। Argued that mind and body were separate. This dualism of mind and body then became the basis for Western medicine until recently. अभी तक, हाल ही तक ये जो फिनोमेना था ये बहुत फेमस रहा। नाइनटीन सेंचुरी में क्या इवेल्युएशन आती है? Early influences on the field of clinical psychology include the work of Austrian psychoanalyst Sigmund Freud. ये उन्नीसवीं सदी में फ्राइड का बहुत फेमस काम है। उसने अनकॉन्शियस वाला एक फ़लसफ़ा दिया। उसने कहा कि आपके चाइल्डहुड एक्सपीरियंसेस और कुछ फिक्सेशंस हो जाती हैं, आपको कुछ सेक्सुअल डिज़ायर्स होती हैं, वो जब फुलफिल नहीं होती एक ख़ास एज में, ख़ास का ख़ास जब आपका वक्त आता है, तो उसकी वजह से मेंटली प्रॉब्लम्स क्रिएट हो जाते हैं। ये जो लव और हमारे यहाँ प्रॉब्लम्स हैं इश्क वाले, तो ये भी बहुत सारे लोग जो हैं वो ज़हनी तौर पर टॉर्चर होते हैं इसकी वजह से। He was one of the first to focus on the idea that mental illness was uh, that something could be treated by talking with the patient. उसने कहा था कि उन लोगों से बात करो, अब हमारे यहाँ बात करो जो मेंटल मेंटली एबनॉर्मेलिटीज़ का शिकार हैं उनसे बातें करो और उनका जो बचपन के एक्सपीरियंसेस हैं, जो उनके सेक्सुअल डिज़ायर्स हैं, वो जो है वो जब आप बातें करेंगे तो वो एक्सप्रेस करेंगे, सब कुछ बाहर निकाल देंगे। जब वो बातें कर देंगे, लिख देंगे या किसी को बता देंगे तो उससे उनका जो वो लेवल है एबनॉर्मेलिटी का वो बहुत हद तक कम हो जाएगा। इसलिए कहते हैं कि जो भी है वो आप शेयर कर दें। तो इसने ख़ास किस्म का एक वहाँ पे माहौल बनाया हुआ था, वहाँ पे ये अपने पेशेंट्स चीज़ें शेयर करवाता था। वो सब कुछ जब शेयर करते थे वो रिलैक्स हो जाते थे, वो बेहतर हो जाते थे।
इसीलिए कहते हैं कि बात करना मसाइल का हल होता है, बात ना करना मसाइल का हल नहीं होता। हमारे यहाँ लड़ाइयाँ झगड़े होते हैं तो लोग बोलना ही छोड़ देते हैं, बातें करना ही छोड़ देते हैं, तो बात कर ना करने से मसाइल बढ़ते हैं, कम नहीं होते। That something could be treated by talking with a patient and it was the development of his uh, talk therapy approach that is uh, often cited as the earliest scientific use of clinical psychology. The 19th century experienced numerous advances in the understanding mental and physical illness and allowed for a more sophisticated understanding of uh, the relationship between body and mind. So इसके बाद फिर एक रिजीम आई थी, बहुत सारे लोगों ने जो इसके स्टूडेंट थे न्यू फ्राइडियन, उन्होंने इससे इख्तलाफ किया और नई नई थ्योरीज डेवलप हुई। साइको एनालिटिक के बाद वो पर्सपेक्टिव में देखते हैं। लाइटनर विटमर, ये एक फेमस नाम मिलते हैं जो Clinical Psychology में एक की रोल प्ले करते हुए नजर आते हैं। Lightner Witmer taught psychology at the University of Pennsylvania. Witmer began the field he called clinical psychology. इसने Clinical Psychology का आगाज़ किया। 1897 he opened the world's first psychological clinic. इसने पहला क्लिनिक खोला था। He was interested in assessing and treating learning and behavioral problems in school children and applied specialty area now called school psychology. Witmer offered the uh, uh, first college course on clinical psychology and started the first journal psychological clinic, which uh, he edited uh, for uh, 29 years. Functionalist approach to psychology, who believed that uh, the new science should be used to help people uh, solve problems rather than the study to contents of their minds. Witmer, uh, in 1907, he founded the Journal Psychological Clinic, the first and for many years uh, the only journal in the field. In the first uh, issue, Witmer proposed the new professional of clinical psychology. Witmer remained at the University of Pennsylvania teaching, promoting. So ये आप देख सकते हैं उसने पहली मरतबा काम किया और पेंसिल्वेनिया में ये पढ़ाता रहा, बहुत फेमस इसका नाम मिलता है। इसने पहला क्लिनिक खोला और एक जर्नल शाया करवाया। American Psychologist 1914 to 26 other clinics devoted the practice of clinical psychology. So America में इस बंदे ने फेमस कर दिया Clinical Psychology को। उसके बाद बहुत सारे क्लिनिक्स खुले, इसके स्टूडेंट्स आए, ये खुद पढ़ाता था। Clinics for child evaluation. As the world first clinical psychologist, he developed diagnostic and treatment approaches as needed. Uh, children who had been referred to Witmer Clinic showed a broad range of uh, problems, some of which he identified as uh, uh, hyperactivity, learning disabilities, and poor speech and motor development. As he experience and confidence grew, he developed standard programs of assessment and treatment. ये जो बच्चे एबनॉर्मल से होते हैं, कुछ को बोलने का, कुछ को लिखने का, कोई इस तरह के जो ज़हनी तौर पर कुछ को दौरे पड़ते हैं, ये जो बीमारियां ये सारी पहले लोग समझते थे ये रिलीजियसली इनको ठीक ही नहीं किया जा सकता, इनको दरबारों पे ले जाओ, इनको तवीज़ दो, इनको चर्च में ले जाओ। लेकिन इस बंदे ने साइंटिफिकली उन चीज़ों को ठीक करने के लिए बहुत ज़्यादा काम किया। Witmer believed genetic factors were largely, ये देखो यानी आपकी जो जीन्स की बॉन्डिंग है उसमें कोई ख़राबी हुई है जिसकी वजह से आपका बच्चा जो है ये थोड़ा सा एबनॉर्मल है। मौजूदा दौर में सॉरी मौजूदा दौर में साइंस इन चीज़ों को मानती है कि जो आपकी जेनेटिक जो जीन्स मिल रहे होते हैं, उस वक्त जो बॉन्डिंग होती है, उस वक्त जो ड्यूरिंग बर्थ कुछ प्रॉब्लम्स हो जाते हैं, फिर जब बच्चा बाहर आता है उसको उस तरह का माहौल नहीं मिलता, तो फिर ये जो हॉस्पिटल्स और प्रॉपर केयर, ये जो स्कैनिंग होती है, अंदर से बच्चों को देख लेना, चाँद ग्रहण, इस तरह की जो चीज़ें हैं, जेनेटिक फैक्टर्स बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस करते हैं। इसने हाईलाइट किया कि ये जीन्स में आपकी बहुत सारी चीज़ें होती हैं, बीमारियाँ भी, और ये सारी चीज़ें शिफ्ट होती हैं। But he later realize that environmental factors were more important. इसने इब्तदाई तौर पर जीन्स को सपोर्ट किया, बाद में इसने क्या किया, इसने कहा कि एनवायरमेंटल फैक्टर भी बहुत ज़्यादा फोकस करते हैं। माहौल में बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं। एक बच्चा पैदा होता है, आप उसे वैसे एबनॉर्मल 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 कहते रहें तो वो खुद ही पागल हो जाएगा, वो खुद को उस तरह डालेगा। By nineteen fourteen almost psychology clinics were operating in United State, the majority pattern Witmer clinic. ठीक है, तो वर्ल्ड वॉर जो दोनों हुई थी इसमें भी काफ़ी evaluation I. Clinical psychology became more establish during the period of World War One, 1914 to 1918, as practitioner demonstrated the useful of psychological assessment. Assessment के हवाले से इसमें बहुत ज़्यादा वर्क हुआ था वर्ल्ड वॉर वन में, जब फौजियों की सिलेक्शन हो रही थी। In 1917 the American Association of Clinical Psychology was established, although it was replaced just two years later with the establishment of American Psychological Association APA. During World War II, 1939 to 45, clinical psychologists were called to help treat uh, what was then known as uh, shell shock, now referred to as post-traumatic stress disorder PTSD. Aims and scope की बात करें, clinical psychology is both tied to and uh, distinct from other areas of psychology. The common bond with other areas of psychology lies in the shared commitment to psychological research, while the unique feature of clinical psychology involves the application of research to understanding treatment and prevention of psychopathology. Clinical psychology is also distinct from other mental health uh, fields, including psychiatry, clinical social work, and psychiatric nursing. Clinical psychologists work in a variety of settings, including universities, medical hospitals, psychiatric hospitals, psychological clinics, and independent practice. They are involved in activities uh, that are include research, teaching, and administration, as well as the assessment, diagnosis, treatment, and prevention of the psychotherapy. Thus, a psychologist, whether trying to help an individual cope with a traumatic event, मैंने ये बताया कि ये सारा का सारा इसका फील्ड है कि ये जो रिसर्च होती है, प्रिवेंशन होती है, मेडिकल मेंटल हेल्थ की वेलबींग के लिए ये काम करता है basically psychology, clinical psychology. Bio यहाँ पे कुछ इसकी फंक्शंस हैं, bio behavioural responses to cancer diagnosis and treatment, testing and dissemination of psychological treatment for cancer patients, psychological and behavioral adaptation, effect of experience on psychological and cognitive functioning, neuroplasticity in healthy agencies, uh, aging and neuropsychological disorders, mindfulness, cognitive functioning. ये सब कुछ सब का सब इसका फंक्शन है। Professional of clinical psychology, Witmer's ने यहाँ पे कुछ हाईलाइट किया है कि ये mind that found itself which focus public attention. तो यहाँ पे इनको आप रीड कर सकते हैं, विटनर हमने पहले पढ़ा है। यहाँ पे हम इस Clinical Psychologist का रोल चेक करते हैं। Professional practice, personal clinics, assessment and intervention, psychological testing, treatment, consultancy, psychological research, psychotherapy, neuro psychological disorder. Finally thanks, hope it will be huge help for you people.